ओम महालक्ष्मी नमो नमः। अक्षय तृतीया पर करे ये उपाय, माँ लक्ष्मी होंगी प्रसन्न। दोस्तों, अक्षय तृतीया का पर्व माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए बेहद शुभ माना गया है और इस दिन को लेकर यह मान्यता है कि माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय किए जाए तो वह आपकी खाली झोली भर देते हैं और आपका घर बरकत से भर देती है। अक्षय तृतीया पर किए गए हर कार्य का अक्षय फल प्राप्त होता है, इसलिए इस दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के उपाय भी बेहद शुभ फल प्रदान करते हैं और माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको मिलता है। तो आइए जानते हैं माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अक्षय तृतीया पर आप कौन-कौन से उपाय कर सकते हैं। बता दें, अक्षय तृतीया जैसा शुभ मुहूर्त माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए सबसे खास माना जाता है। इस दिन खरीदारी करने के साथ दान पुण्य करने का भी विशेष महत्व होता है। इस दिन जरूरतमंद लोगों की मदद करना, उन्हें जरूरत की वस्तुएं दान में देने से आपको अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है और माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होती है। सबसे पहले जानते हैं अक्षय तृतीया पर धन वृद्धि का उपाय। अक्षय तृतीया पर जौ खरीदना और दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। मान्यता है कि जौ दान करना स्वर्ण दान करने के समान पुण्यदायी माना गया है। अक्षय तृतीया पर स्वर्ण खरीदने के साथ-साथ जौ भी जरूर खरीदे। ऐसा करने से आपके धन संपत्ति में वृद्धि होगी और माँ लक्ष्मी भी आपसे प्रसन्न होंगी। अगर आप सोना खरीदने में सक्षम नहीं है तो उसके स्थान पर चांदी भी खरीद सकते हैं या फिर आप जौ का भी दान कर सकते हैं। दूसरा उपाय जो आपको अक्षय तृतीया के दिन करना है वो है माँ लक्ष्मी के साथ करे भगवान विष्णु की पूजा। अक्षय तृतीया के दिन माँ लक्ष्मी के साथ भगवान विष्णु की भी पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से भी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और दाम्पत्य जीवन खुशहाल रहने का आशीर्वाद देती है। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में कभी धन वैभव की कमी नहीं होती।
इसके साथ ही इस दिन गणेश जी का भी आवाहन करना चाहिए। इस दिन माँ लक्ष्मी को मखाने की खीर का भोग लगाने से आपके घर की संपत्ति में वृद्धि होती है। तीसरा जो उपाय जो आप अक्षय तृतीया के दिन कर सकते हैं वो है कलश दान। अक्षय तृतीया के दिन जल से भरे कलश का दान करना सबसे शुभ माना जाता है। सबसे पहले एक कलश ले और उसमें साफ जल भरकर उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर उसे किसी गरीब जरूरतमंद को दे दे। मान्यता है कि ऐसा करने से सभी पुण्य के समान तीर्थ की प्राप्ति होती है। पौराणिक मान्यता के अनुसार वैशाख मास की शुक्ल तृतीया को ब्रह्मदेव के पुत्र अक्षय कुमार की उत्पत्ति हुई थी, इसलिए इस दिन को अक्षय तृतीया कहा जाता है। इस दिन पितरों का तर्पण करने और पिंडदान करने से आपको बेहद शुभ फलों की प्राप्ति होती है और अक्षय फल की प्राप्ति होती है। ऐसा करने से आपके पूर्वज आपसे प्रसन्न होते हैं और सदैव सुखी रहने का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। अगला उपाय, यदि आपके घर में काफी समय से आर्थिक तंगी चल रही है तो आपको अक्षय तृतीया पर इन वस्तुओं का दान करना चाहिए। इनमें जल, कुंभ, शक्कर, सत्तू, पंखा, छाता, फल आदि चीजें शामिल है। कहते हैं कि जो लोग अक्षय तृतीया पर इन चीजों का दान करते हैं उनके घर माँ लक्ष्मी स्वयं पधारती है और आर्थिक तंगी दूर करती है। आप सभी को अक्षय तृतीया की शुभकामनाएं। ओम महालक्ष्मी नमो नमः। धन्यवाद।